नमस्कार, एक बार फिर news18 के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। और चूंकि पुनीत आपको नज़र आ रहे हैं, अ, अभी हाल फिलहाल में आपने देखा होगा इन्होंने डिकोड किया है nato में जो दरार आने की बातें हैं, और पुनीत लगातार अब अंतर्राष्ट्रीय मामलों पर नज़र रखे हुए हैं मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के साथ। अ, बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो पब्लिक डोमेन में आती हैं, न्यूज़ में आती हैं, और बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो, अ, दबा दी जाती हैं, छुपा दी जाती हैं रणनीतिक तौर पर। तो आज हम पुनीत से इन्हीं, अ, चीज़ों को समझने की कोशिश कर रहे हैं। एक ऑल गुड सिचुएशन पुनीत नज़र आती है, अंदर खाने में बहुत सारी बातें चल रही हैं, बड़े बड़े राष्ट्रीय अध्यक्ष, अ, बड़े बड़े जो नाम हैं इस वॉर के बीच में, वो एक दूसरे से चर्चाएं कर रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
ये सुगबुगाहट लगती क्यों है, क्या है ये?
देखिए, सुगबुगाहट इसलिए लगती है क्योंकि अ, ये दो मोर्चों पर युद्ध लड़ा जा रहा है, ये हमको मालूम है। इसराइल हमास के बीच में युद्ध चल रहा है, शांति की बातें भी चल रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ यूक्रेन और रूस के बीच में भी युद्ध चल रहा है। और इस युद्ध के बीच में रूस भी जाते हैं प्रधानमंत्री, यूक्रेन भी जाते हैं। और उसके बाद जब अगर खबर आती है कि अ, उनके यूक्रेन दौरे के बाद अ, अ, रूस के राष्ट्रपति पुतिन जो हैं वो फ़ोन पर बातचीत करते हैं, और उसके एक दिन पहले joe biden america के राष्ट्रपति जो हैं वो उनसे बातचीत करते हैं, तो इसके मायने क्या निकाले जाएं? क्या भारत ऐसी भूमिका में अब नज़र आ रहा है जो इस युद्ध को शांत करवा सकता है? मध्यस्थता की बात जो कही जा रही है, क्या भारत उस भूमिका में नज़र आ रहा है और क्या इसके बाद शांति हो जाएगी? ये सारे सवाल उठ रहे हैं। हालांकि इसके संकेत भी नहीं मिले ना इसको लेकर। जब यूक्रेन गए थे हमारे प्रधानमंत्री मोदी, तब भी बातचीत में दोनों देशों की तरफ से जो बातचीत निकलकर सामने आई उसमें भी बयान में ऐसा कुछ था नहीं, लेकिन फिर भी ये बार-बार ये जो परिस्थितियां बन रही हैं, जो बातचीत हो रही है, ये इस तरफ इशारा करती है कि कुछ ना कुछ अंदर खाने पक रहा है। और ये जो भी जो भी पक रहा है ना, ये अच्छा है, ये अच्छा है और ये शांति स्थापित करने की तरफ एक सभी के लिए अच्छा है, पूरी दुनिया के लिए अच्छा है और शांति स्थापित करने की तरफ एक बड़ा कदम इसको हम मान सकते हैं।
ये सभी के लिए अच्छा है, ये भी आपको लगता है, मान सकते हैं। हाँ, एक बात बार बार आती है, एक शब्द आता है मध्यस्थ का, तो, अ, अ, भारत साफ तौर पर ये, ये कहता भी नहीं है, बाकी लोग भी ये नहीं कहते कि हाँ ये मीडिएटर हैं, लेकिन वो प्रॉब्लम सॉल्व करने की तरफ आगे भी बढ़ रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो क्या भारत किसी नए पैटर्न पर ही काम कर रहा है, या आपको लगता है कि हाँ
देखिए, नए पैटर्न की बात यह है तो भारत हमेशा से बुद्ध का देश, गांधी का देश कहलाता है। पूरी दुनिया में भारत की पहचान भी इसी से है और आप पूरी दुनिया में जहां भी जाएंगे बापू की प्रतिमा ज़रूर पाएंगे। यूक्रेन गए थे प्रधानमंत्री, बापू की प्रतिमा पर उन्होंने नमन भी किया था। एक बात तो ये, और दूसरी बात ये कि रूस और यूक्रेन के बीच जो जंग चल रही है, इस बीच जब प्रधानमंत्री यूक्रेन गए थे तब उन्होंने जो आपको zelensky की बात याद हो, zelensky ने प्रधानमंत्री के रूस दौरे को लेकर कड़ी टिप्पणी की थी, तब उन्होंने यूक्रेन में जाकर zelensky के सामने उन्होंने ये कहा कि मैंने रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की आंखों में आंखें डालकर ये कहा था कि युद्ध किसी समस्या का हल नहीं है और ऐसे दौर में युद्ध नहीं होना चाहिए। ये भारत की अहमियत है और भारत की हम्म।
हाँ, कुल मिलाकर आप ये मान रहे हैं कि भारत पूरी दुनिया के सेंटर ऑफ अट्रैक्शन में आ रहा है, कुछ चीजें हो रही हैं अंदर खाने।
बिल्कुल आ रहा है, बिल्कुल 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 आ रहा है। देखिए, भारत की जो स्वीकार्यता है वो बड़ी है। बीते सालों में ये हम सब जानते हैं कि भारत की स्वीकार्यता बहुत बड़ी है, भारत की इमेज बहुत बड़ी है। प्रधानमंत्री दुनिया के अगर सबसे फेवरेट लीडर या सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाले लीडर्स की बात होती है तो प्रधानमंत्री का नाम आता है।
मैं मैं इसमें एक सवाल एक और ऐड ऑन करना चाह रहा हूँ, एक और ऐड ऑन करना चाह रहा हूँ कि नहीं ये बात सही है, आप, आप जो एक्सप्लेन कर रहे हैं, मैं भारत ही क्यों, बड़े बड़े चौधरी रहे हैं, <clears throat> जैसे मैं america को हमेशा बोलता हूँ वो अपने आप में चौधरी बनता है, अ, america है और भी बड़े प्रभावशाली मुल्क रहे हैं, ब्रिटेन है, फ्रांस है, आ, लेकिन भारत ही क्यों, या ये कहा जाए कि दुनिया की निगाहें भारत पर क्यों हैं, उम्मीद भारत से ज्यादा क्यों है?
जी। हम्म। देखिए, मुझे लगता है कि शायद आप इस बात को भली भांति जानते होंगे, सबसे ज़्यादा आबादी किस देश की है, सबसे ज़्यादा युवा किस देश में है, सबसे ज़्यादा बिजनेस की संभावनाएं किस देश में है, ये सारी चीज़ें केवल और केवल भारत में ही मौजूद हैं। सबसे ज़्यादा कामगार किस देश में है, ये भारत में ही है।
भारत,
और इसीलिए सब सेंटर ऑफ अट्रैक्शन जो है भारत अब बन रहा है। ग्लोबल इमेज के तौर पर अगर भारत की स्थिति देखी जाए तो मजबूत होती जा रही है। अच्छा, एक चीज़ और है कि joe biden से बात होती है और joe biden के बाद अगले दिन पुतिन से बात होती है। पुतिन से जब बात होती है तो प्रधानमंत्री इस बातचीत को एक्स पर पोस्ट करते हैं और वो लिखते हैं एक पोस्ट में कि बातचीत हुई है और हमारे दोनों देशों के जो संबंध हैं उसमें कैसे प्रगाढ़ता लाई जाए इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं, इसके लिए हम बातचीत हम हमने की है। और साथ ही साथ उन्होंने जिक्र किया फिर से कि शांति कैसे स्थापित हो और यूक्रेन के दौरे से वो लौटे हैं, इसके बारे में भी कुछ बातचीत हुई है कि शांति कैसे स्थापित हो, इसके लिए बातचीत की है। तो ये काफ़ी अहम हो जाता है क्योंकि america भी कहीं ना कहीं चाहता है, joe biden ने अगर बातचीत की है तो ऐसे ही बातचीत नहीं की है। और बीते कुछ दिनों में ही देखा जाए तो चार चार राष्ट्राध्यक्षों से प्रधानमंत्री की बातचीत हुई है और ये काफ़ी अहम हो जाता है। रूस बीते दो महीने में रूस से एक बार रूस का दौरा करते हैं, उसके बाद रूस के राष्ट्रपति जो हैं उनसे बातचीत करते हैं। तो ये क्या अहमियत है?
ये ये कुछ वैसा है, हम्म,
रूस के राष्ट्रपति भी आगे होके फोन लगा रहे हैं ना, आगे होके फोन लगा रहे हैं, joe biden आगे होके फोन लगा रहे हैं। इसका मतलब कि कुछ ना कुछ उम्मीदें, आस जो है, निगाहें जो हैं वो टिकी हुई हैं।
चल रहा है,
यूक्रेन यूक्रेन के राष्ट्रपति zelensky जो हैं वो पहले भी कह चुके हैं इस बात को कि भारत में ही शांति सम्मेलन जो होना चाहिए अगला भारत में होना चाहिए, इसके लिए उन्होंने पुरजोर समर्थन किया है। हालांकि उन्होंने इसके अलावा तुर्की का भी नाम लिया है और भी देशों का नाम लिया है, लेकिन उन्होंने उन्होंने कोशिश उम्मीद जताई है कि भारत में ही होना चाहिए, भारत को इसकी मध्यस्थता करनी चाहिए क्योंकि भारत बुद्ध का देश है, भारत गांधी का देश है और भारत अगर भारत में ये होता है तो इसका कुछ हल निकल सकता है, क्योंकि इसके पहले स्विट्जरलैंड में हुआ था लेकिन वो बात अधूरी रह गई थी, रशिया ने उसमें हिस्सा नहीं लिया था। और भारत की जहां तक बात है तो भारत ये कहता है कि हम कूटनीतिक बातचीत के आधार पर किसी भी समस्या का हल निकाल सकते हैं, शांति स्थापित कर सकते हैं, बशर्ते, इसमें ये बहुत अंडरलाइन करने वाली बात है, बशर्ते दोनों पक्ष तैयार होने चाहिए।
हाँ, बशर्ते दोनों पक्ष तैयार होने चाहिए। एक बार और एक बड़ी महत्वपूर्ण बात कि देखिए, वाकई युद्ध किसी चीज़ का हल नहीं है, ये तो हम जानते हैं, और ये इस वजह से भी हम जानते हैं, हम गांधी के देश से हैं, जहां बच्चा, मेरा ख्याल है कि बचपन से लेकर और आखिर तक गांधी उसके जीवन का एक हिस्सा होते हैं। तो एक बड़ा महत्वपूर्ण सवाल ये भी कि युद्ध किसी चीज़ का हल है नहीं, इस युद्ध के बंद होने से ये जो वॉर क्राइसिस है सभी को फायदा होगा, पहला जो इसका पहलू है मेरे सवाल का।
हम्म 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 हम्म
दूसरा पहलू, एक बिजनेस मॉडल होता है और हर किसी को बिजनेस करना है, वही प्रॉस्पेरिटी का एक वो है।
हम्म हम्म देखिए, जो आप बात कह रहे हैं, हाँ, जो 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 आप बात कह रहे हैं, देखिए युद्ध हल नहीं है, आप तो कह ही रहे हैं कि समस्या का कोई युद्ध हल है नहीं, और दुनिया युद्ध से नहीं चलती है, दुनिया युद्ध से नहीं चलती है, दुनिया चलती है व्यापार से, और ये सारे देशों को समझ में आता है।
दोनों में पहलू चाहूंगा। हाँ हम्म
ये बात अलग है कि कुछ कुछ देश जो हैं वो युद्ध को अपना व्यापार बनाए हुए हैं। मेरे ख्याल से आप समझ रहे होंगे इशारा आ, कि किसकी तरफ है जो सौदागर बना फिरता है, लेकिन भारत इस तरीके की सोच रखता नहीं है। और जो आप बात कह रहे थे कि इससे क्या क्या फ़ायदे होंगे, युद्ध रुक जाता है तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होगा? दोनों देशों को शांति स्थापित हो जाएगी। लोग मर रहे हैं, कितनी कितना नुकसान हो रहा है, आर्थिक तौर पर नुकसान हो रहा है, अपने लोगों का नुकसान हो रहा है, उनकी जान जा रही है।
हाँ,
तो रूस और यूक्रेन दोनों में शांति स्थापित हो जाएगी तो बहुत अच्छी बात होगी। इसके अलावा भारत की अहम भूमिका भी इससे बन जाएगी। भारत एक बड़े लीडर के तौर पर ग्लोबल साउथ का, साउथ एशिया का बड़ा लीडर जो है वो भारत इससे बन सकता है। इमेज भारत की बढ़ती है। इसके अलावा अगर व्यापार की बात की जाए तो व्यापार बढ़ता है। रूस से हमारे संबंध है, वहाँ पर हमारे बहुत सारे मेडिकल के छात्र पढ़ाई करते हैं, कामगार काम करते हैं। रूस से हमारा बहुत बड़ा बिजनेस है, उसके ऊपर भी पेट्रोल का पेट्रोल, हालांकि देखिए वही मैं कह रहा हूं कि मजबूरी में रूस की मजबूरी का फायदा भी भारत ने उठाया था, क्योंकि उस वक्त जब रूस के ऊपर प्रतिबंध लगे हुए थे तब कोई उसे तेल नहीं खरीद रहा था।
पेट्रोल का ही एक मामला है,
भारत ने कच्चा तेल खरीदा भी, लेकिन अपनी शर्तों के आधार पर, और हमने रुपए से सौदा सौदा किया उस कच्चे तेल का। तो ये भारत ने उस मौके को फायदे के रूप में देखा। लेकिन अगर संबंध और अच्छे होते हैं तो और बिजनेस भी बढ़ेगा। यूक्रेन में भी बच्चे पढ़ने जाते हैं, याद है आपको कि युद्ध जब शुरू हुआ था तो हमारे बच्चों को निकालने के लिए कितने पोलैंड की तरफ से भी मदद की गई थी। तो ये ये सारी चीज़ें जो है ना, ये कहीं ना कहीं असर डालती हैं।
हम पाम ऑयल भी उसी से खरीदते हैं।
पाम ऑयल खरीदते हैं। इसके अलावा यूक्रेन में आपको जानकर हैरानी होगी कि जो पानी के जहाज़ जो हैं वो उनके इंजन बनाने का काम होता है और वो जो है वो केवल वहाँ पर ही वो सबसे ज़्यादा मजबूती से उस चीज़ को डेवलप करते हैं, तो ये काफ़ी अहम हो जाता है। इसके अलावा अगर भारत की मौजूदा परिस्थिति की बात कर ली जाए तो भारत भी तो अपने आसपास जो जो कुछ चल रहा है, चाहे बांग्लादेश की बात कर लें या फिर china घेरने की कोशिश जो कर रहा है उसकी बात करें, तो भारत को बीते कुछ दिनों में हमने देखा है कि रूस और चीन की नज़दीकियां बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं इस युद्ध के दौरान ही, और भारत के लिए ये चिंता का सबब होना भी चाहिए और है भी। और इस लिहाज से भी भारत चाहता है कि पुराना सहयोगी उसके साथ फिर से आकर खड़ा हो, और अगर ये स्थिति बन जाती है, अगर कोई शांति की बात हो जाती है और भारत की उसमें अहम भूमिका होती है, तो भारत के लिए ये प्रॉफिट ही प्रॉफिट का और सौदे वाली बात होगी, बहुत फायदेमंद होगा भारत, दुनिया, रूस, यूक्रेन सबके लिए।
आ, ये निश्चित तौर पर, लेकिन अब इसका मैं दूसरे पहलू पे आ, आना चाहूंगा। आपने बातों बातों में china का जिक्र किया। आ, हमारी पिछली रिपोर्ट में जैसे मैंने जिक्र किया था परमाणु हथियारों को लेकर, तो सभी के अंदर एक भूख होती है, china के अंदर भी वो भूख है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद तो स्थितियां ये थी कि आपको सिर्फ दो लोगों से बातचीत करनी है, यूएस america से बात करनी है, रशिया से बात कर लेनी है। वहां स्थितियां दो ध्रुवीय थीं, लेकिन इन सब के बीच china की भूख बढ़ी है, एक बात।
जी।
दूसरी बात, china को हमने वीटो दिया। बहुत पुराने इतिहास में अगर आप जाएंगे तो china को जो वीटो मिला हुआ है वो हमारी then है। सवाल यह है कि अगर इस पूरी महत्वपूर्ण जो भारत अहमियत है या भारत की जो लोकप्रियता बढ़ी है, हम वैश्विक समर्थ लीडर के तौर पर जो उभर रहे हैं, इससे सबसे बड़ी दिक्कत china की, सबसे ज्यादा
जी। बिल्कुल china की है, बिल्कुल china की दिक्कत है। और आपको बताऊं, जो आप ये कह रहे हैं, आ, कई सारे लोग भी ये कहते हैं कि भाई भारत ही क्यों, आ, भारत ऐसा क्या कर लेगा, लेकिन आप इस बात से इस, इस चीज़ को समझ सकते हैं कि china में ग्लोबल टाइम्स अखबार जो कह सकते हैं कि सरकार का मुखपत्र ही होता है, ठीक है, आ, वो जब छपता है तो वहां पर भी भारत की इस स्थिति के बारे में क्या लिखा जाता है, क्योंकि देखिए वो समझ रहा है, china समझ रहा है कि भारत की मजबूत स्थिति बन सकती है इस केस में, इस केस में मजबूत स्थिति बन सकती है, और इसीलिए ये कह लीजिए कि जला भुना बैठा है और उसका रिस्पांस बहुत अच्छा नहीं कह सकते, और मुखपत्र है तो भाषा भी वैसी बोली जाएगी।
मुखपत्र है, हाँ।
उसमें ये तक कहा गया कि भारत केवल अपनी स्थिति दुनिया भर में अपनी अपने अस्तित्व को दिखाने के लिए ये सारी कोशिश कर रहा है, जबकि भारत इस मामले में कोई आ, आ, ऐसा कोई समझौता या कोई सुलह कराने की स्थिति में नहीं है, ये china की तरफ से कहा जा रहा है। तो इससे आप समझ लीजिए कि जो जला भुना बैठा हो वो आपके कसीदे तो पढ़ेगा नहीं।
दरअसल ऐसा हुआ अभी बीच में, वो बहुत चाहता था कि उसका जो एक कॉरिडोर प्रोजेक्ट है जिसमें पाकिस्तान है, आ, मेरा ख्याल है श्रीलंका भी उसमें शामिल है, बहुत कर्ज भी इन देशों को उन्हें दे रखा है।
जी जी। जी।
हाँ, एक बड़ी मजबूरी उसकी ये भी है कि हम उसका सबसे बड़ा बाजार हैं, तो सीधे सीधे वो कुछ बोल भी नहीं सकता, लेकिन चिंता उसको हो रही है।
हम उसका सबसे बड़ा बाजार। हाँ। देखिए china की चिंताएं और भी बढ़ रही हैं। china की चिंताएं इसलिए भी बढ़ रही हैं क्योंकि अभी हाल ही में आपको याद होगा कि जापान के रक्षा मंत्री जो हैं वो भारत आए थे, ठीक है, तो वो भी कहीं ना कहीं फिलीपींस जो है, फिलीपींस की जहाज नाव को टक्कर मार दी, ये बातें भी सामने आई थी।
हाँ,
तो ये सारे भी जो देश है ना, वो भारत की तरफ रुख कर रहे हैं और इसलिए भारत की अहमियत, देखिए ये दूसरा उदाहरण मैंने आपको दे दिया कि भारत की अहमियत इसलिए भी बढ़ जाती है कि जापान भी चाहता है कि भारत, फिलीपींस भी चाहता है कि भारत को साथ में ले लें, और ये सारे क्योंकि ये सब सताए हुए लोग हैं, सताए हुए लोग हैं। जापान भी नहीं चाहता कि किसी को छेड़े, लेकिन अब जब परिस्थितियां ऐसी बन रही हैं तो सब भारत की तरफ एक उम्मीद लगाए हुए बैठे हैं और ऐसा लगता है कि शांति का सूर्य उदय अगर होगा तो भारत से ही होगा और पूरी दुनिया में उसकी रोशनी जो है वो फैलेगी।
बिल्कुल, एक बिल्कुल बहुत शॉर्ट में एक लास्ट में आपसे जानना चाह रहा हूँ कि जहाँ से हमारी चर्चा शुरू हुई थी, मिडिल ईस्ट हो गया वो जल रहा है, रूस यूक्रेन का मामला लगातार लंबा खिंच रहा है, कभी हम सुनते हैं अचानक हमले तेज हो गए, फिर हम सुनते हैं कि नहीं थोड़ी कमी आई है। क्या आपको लग रहा है कि अब बहुत हो गया या अब ये सिचुएशन बदलने वाली है?
देखिए, बहुत तो हो गया है। america भी चाहता है, america केवल देखिए, america इजराइल और हमास के बीच में जो युद्ध हो रहा है ना, उसमें भी वो शांति का दूत बनकर पहुंचा हुआ है। और सोचिए america पहुंचा हुआ है तो ये बड़ी हैरानी की भी बात है कि america क्या, लेकिन joe biden बात करते हैं प्रधानमंत्री से, तो ये जो america यहाँ पर भी चाहता है कि कैसे भी हो, nato समर्थन तो कर रहा है यूक्रेन का, लेकिन कैसे भी वो शांति स्थापित हो जाए, क्योंकि अभी मौजूदा दौर में जो स्थितियां बन रही हैं वो ऐसा ना हो कि आगे जाकर और बिगड़ जाएं, और इससे युद्ध जब होता है तो इससे किसी को भी फायदा नहीं होता है। हालांकि यूक्रेन आप देखिए, यूक्रेन लड़ रहा है, पीछे nato के देश हैं और रूस अकेला किला लड़ाए हुए है और इतने लंबे वक्त तक युद्ध को खींचे हुए है। दूसरी तरफ इसराइल मानने के लिए तैयार नहीं है। इसराइल से हमारे प्रधानमंत्री बात भी करते हैं, प्रधानमंत्री मोदी ने, यही मैं आपको बता रहा था कि दोस्त बताते हैं एक महीने में, लेकिन यही तो खासियत है भारत की कि भारत के प्रधानमंत्री इसराइल भी जाते हैं, बातचीत भी करते हैं, दूसरी तरफ फिलिस्तीन भी जाते हैं, वहां पर भी बातचीत करते हैं, ईरान भी जाते हैं, वहां पर भी बातचीत करते हैं, और वही ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर।
वो अपना दोस्त बताते हैं नेतन्याहू को,
और अगर ये सब कुछ चलता रहा तो किसी को फायदा नहीं होगा, क्योंकि दुनिया चलती है व्यापार से।
कम से कम वॉर से तो नहीं।
बिल्कुल।
तो ये आज पूरी चर्चा हुई है और पुनीत ने लगातार बहुत बेहतरीन तरीके से डिकोड किया। ऐसा नहीं है कि गांधी अहिंसा को लेकर आए, हम उस देश के वासी हैं जहां सम्रा-, सम्राट अशोक ने एक अखंड भारतवर्ष, जिसे आजकल कहा जाता है कंसेप्चुअली, और वो तैयार करता है और फिर वो कहता है कि नहीं, युद्ध की विभीषिका के बाद वो कहता है कि नहीं ये सब नहीं चाहिए, शांति की तलाश में निकल जाता है। तो जाहिर तौर पर हमारी भूमिका निश्चित तौर पर बड़ी होने वाली है अगर हम शांति के प्रयासों को फैला सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आपकी आलोचनाएं, समीक्षा, हर कुछ आमंत्रित है। क्या आप देखना चाहते हैं वो भी बताएं। नमस्कार।
धन्यवाद।